नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था ITI Turner का फर्स्ट ईयर का, उसी का ये ऑफिशियल पीडीएफ है। तो देखिए, जो आईटीआई फर्स्ट ईयर का पेपर हुआ था उसमें क्या है, जो ऑनलाइन पेपर हुआ था उसमें आपके तीन सब्जेक्ट से पूछे गए थे। जैसे कि यहाँ पर ट्रेड थ्योरी का था, तो ट्रेड थ्योरी का जो यहाँ पर था इसका क्या था कि चालीस क्वेश्चन था, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से बीस क्वेश्चन पूछा गया था और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से बीस क्वेश्चन पूछा गया था। तो टोटल मिला के ये आपके अस्सी क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक, ये हो गए आपके एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो टोटल अस्सी नंबर के ये पेपर हुआ था, यहाँ पर देख सकते हैं अस्सी क्वेश्चन का। और यहाँ पर देखिए पेपर जो पूछा गया था, आइए हम उसके बारे में बात करें। तो ये हमारा टर्नर ट्रेड का जो ऑफिशियल पीडीएफ है देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पहला क्वेश्चन था इसमें कहा गया है कि which mechanism is also called a reversing gear unit, किस तंत्र को प्रतिवर्ती गियर इकाई भी कहा जाता है। तो देखिए टम्बलर गियर को प्रतिवर्ती गियर इकाई भी कहा जाता है। ठीक, यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। दूसरा है what is the name of the centre accommodates in the main spindle sleeve, मुख्य स्पिंडल के स्लीव में धारित किए जाने वाले केंद्र का नाम क्या है। तो इसका नाम है लाइव सेंटर। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा है name of name the lathe accessories show, मतलब ये फिगर में जो एसेसरीज दिखाया गया है इसका नाम क्या है। तो देखिए ये आपका लेथ का ही पार्ट है, ठीक, लेकिन ये कौन सा फिगर है ये आपको बताना है। तो देखिए ये है आपका फिक्स्ड स्टडी, तो जो स्टडी रेस्ट होता है वही हमारा ये फिक्स्ड स्टडी। इसमें क्या हुआ जाता है कि जो लंबा बेलनाकार होता है जब उसको पकड़ा जाता है इसी में, ताकि वो बीच में मतलब झुके ना। चौथा क्वेश्चन है what is the name of the centre with a carbide tip is brazed into an ordinary steel shank, साधारण इस्पात शैंक में कार्बाइड टिप ब्रेज किए हुए केंद्र का नाम क्या है। तो इसका नाम है tipped centre. Tipped centre option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है what is the purpose of back gear unit in cone pulley head stock of a lathe, यानी कि लेथ के कोन पुली हेड स्टॉक की बैक गियर यूनिट का उद्देश्य क्या है। तो इसका उद्देश्य रहता है कि to get reduced spindle speed, यानी कि कम स्पिंडल गति प्रदान प्राप्त करने के लिए। छठा क्वेश्चन है what is the standard colour code used for identifying the bin for the metal waste material, यानी कि धातु अपशिष्ट सामग्री के लिए बिन की पहचान के लिए मानक रंग कोड कौन सा होता है। तो ये होता है लाल, यानी कि रेड कलर का होता है।
अब यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है, which portion of a hammer head is not hardened or left soft. हथौड़े के कौन से भाग को कठोरीकृत नहीं किया जाता है अथवा नर्म छोड़ दिया जाता है? तो वो रहता है हमारा चीक यानी कि गाल। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। आठवां क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X. X से जो चिन्हित भाग है फिगर में ये वाला, ये कौन सा भाग है? तो देखिए ये कहलाता है मूवेबल जा, यानी कि ये आपका चल जबड़ा होता है, तो ये आगे पीछे होता रहता है, उसी के हिसाब से हम लोग एडजस्ट करते हैं। नौवां क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X. X से जो चिन्हित भाग है इसका नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर ये जो यक्स वाला भाग दिख रहा है यह कहलाता है गाइड प्लेट। तो guide plate option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, which angle determines the rake angle at the cutting edge of twist drill. कौन सा कोण किसी ट्विस्ट ड्रिल में कर्तन धार पर रैक कोण को व्यक्त करेगा? तो यह रहता है helix angle. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, हेलिक्स एंगल। अब देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, which type of vice is used for making of small jobs on the surface plate. Surface plate पर छोटे कार्यों के अंकन के लिए किस वाइस का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है टूल मेकर्स वाइस। तो टूल मेकर्स वाइस यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of type of tool. औजार के इस प्रकार का नाम क्या है? तो ये रहता है हमारा wide nose square turning tool, यानी कि चौड़ी नाक वर्ग खराद औजार। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, which among the tool material belongs to non metallic tool material. निम्न में से कौन सी औजार सामग्री अधातु और अधातु औजार सामग्री है? तो ये रहता है सिरेमिक्स। सिरेमिक्स जो है यह अधातु औजार सामग्री है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, which material is used in manufacture of anvil for outside micrometer. बाह्य माइक्रोमीटर की निहाई के निर्माण में प्रयुक्त धातु कौन सी है? यह कहलाता है आपका एलॉय स्टील, यानी कि मिश्र इस्पात, मिश्रित इस्पात यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of lubrication method. स्नेहन पद्धति का नाम क्या है? तो देखिए स्नेहन पद्धति का नाम है ये जो फिगर दिख रहा है स्प्लैश लुब्रिकेशन कहलाता है। तो स्प्लैश स्नेहन या स्प्लैश लुब्रिकेशन यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the lubricator. ये जो फिगर में लुब्रिकेटर दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो कहलाता है आपका grease gun. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which tool is rotated in clockwise direction both cutting and with drawing. किस औजार का प्रयोग खोदने और निकलने दोनों में दक्षिणावर्त दिशा में घुमाते हुए किया जाता है? तो ये किया जाता है रिमर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, रिमर। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, what is called the greater of the two limits of size. माप की दो अधिकतम सीमाओं के में जो बड़ा होता है उसे बड़ा किसे कहा जाता है? तो माप की दो अधिकतम सीमा में बड़ा जो कहा जाता है वह कहलाता है आपका मैक्सिमम लिमिट ऑफ साइज। माप की अधिकतम सीमा कहलाती है जब माप की दो अधिकतम सीमा में जो सबसे बड़ा होता है।
अपर लिमिट और लोअर लिमिट दो होते हैं आपके। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, what is the knurling pattern. Knurling pattern ये जो फिगर में दिख रहा है कैसा है, तो ये आपका डायमंड नर्लिंग कहलाता है। डायमंड नर्लिंग में इस तरह से आपका क्रॉस में रहता है, तो क्रॉस में नर्लिंग रहता है, तो ये कहलाता है आपका डायमंड नर्लिंग। बीस नंबर क्वेश्चन है, what is the purpose of knurling operation. Knurling operation या का उद्देश्य क्या है, तो देखिए जो नर्लिंग ऑपरेशन का जो मेन पर्पज होता है वो रहता है कि गुड ग्रिप एंड अपीयरेंस, यानी कि अच्छी पकड़ और दिखावट के लिए हम लोग नर्लिंग करते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X. X से जो चिन्हित भाग है ये, ये कौन सा है, ये कहलाता है आपका hard shoulder. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, हार्ड शोल्डर। बाईस नंबर क्वेश्चन है, which material is used for making the head of soldering iron. Soldering iron का सिरा बनाने के लिए किस सामग्री का यूज किया जाता है, तो इसके लिए किया जाता है फोर्ज्ड कॉपर, पिटवा लो तांबा का प्रयोग किया जाता है, फोर्ज्ड कॉपर। तेईस नंबर क्वेश्चन है, what is the filler material distributed in the joint in braze welding. Filler सामग्री को ब्रेज वेल्डिंग के जोड़ में किस प्रकार वितरित किया जाता है, तो यह वितरित किया जाता है बाय कैपिलरी एक्शन, केशिकात्व क्रिया द्वारा किया जाता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, which part is pivoted to the disc of vernier bevel protector. कौन सा हिस्सा वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की डिस्क को पिवोट किया जाता है, तो वो रहता है डायल। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, डायल। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, which welding method is more suitable for joining dissimilar metals readily. भिन्न धातुओं को शीघ्रता से जोड़ने के लिए उपयुक्त वेल्डिंग प्रक्रिया कौन सी होगी, तो ये होगा आपका braze welding. Option number A correct हो जाएगा, ब्रेज वेल्डिंग। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, what is mark as X. X से जो चिन्हित भाग है ये वाला आपका क्या कहलाता है, ये कहलाता है lead screw. Option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, लीड स्क्रू। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, which thread is used for general purpose fastening. सामान्य फास्टनिंग कार्य के लिए किस चूड़ी का यूज किया जाता है, तो इसके लिए किया जाता है बी एस डब्ल्यू। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark X in the height gauge known. Height gauge के प्रदर्शित चित्र में एक्स द्वारा जो चिन्हित भाग है ये वाला, ये आपका क्या कहलाता है, ये कहलाता है मेन स्लाइड। तो मेन स्लाइड है ये आपका, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which device is used as datum while marking with vernier height gauge. Vernier height gauge द्वारा चिन्हांकन के दौरान किस युक्ति का प्रयोग डाटम के रूप में किया जाता है, तो ये किया जाता है surface plate. Option number B correct हो जाएगा।
तीस नंबर क्वेश्चन है, which diameter is maintained in a job for making thread by rolling. Rolling द्वारा चूड़ी निर्माण में कार्य के किस व्यास को बनाए रखा जाता है? ये रहता है आपका पिच डायामीटर, पिच व्यास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, which term are needed to calculate tool life index. औजार आयु सूचकांक ज्ञात करने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है? तो इसके लिए पड़ती है cutting speed time and index, कर्तन गति समय एवं सूचकांक। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, how many unnumbered divisions on the British casing dial. British thread chasing dial में बिना अंकों वाले कितने विभाजन होते हैं? ये होते हैं चार, बिना अंकों वाले चार विभाजन होते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is the minor diameter of trapezoidal square thread T R forty into seven depth clearance of zero point zero one M M. Trapezoidal वर्ग धागा टी आर चालीस गुणे सात गहराई जीरो दशमलव जीरो एक एम एम की निकासी का मामूली व्यास क्या है? तो ये है आपका बत्तीस दशमलव नौ आठ एम एम। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, which type of thread is used in screw jack spindle. Screw jack के स्पिंडल में किस प्रकार की चूड़ी का प्रयोग किया जाता है? इसलिए किया जाता है स्क्वायर थ्रेड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which formula is use to find crest width of a buttress thread. कौन सा सूत्र में से बटरेस चूड़ी के क्रेस्ट की चौड़ाई ज्ञात की जाती है? तो इसका फार्मूला होता है जीरो दशमलव एक दो पाँच गुणे पिच। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, what does B I S stands for. B I S का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which angle is ground on Acme thread tool. Acme चूड़ी औजार में कौन सा कोण घिस से बनाया जाता है? तो यहाँ पर सिंपल सी बात कहा गया है कि एक्मी जो थ्रेड होता है उसका एंगल कितना होता है? तो ये होता है ट्वेंटी नाइन डिग्री। अगला thirty eight number question, which mandrel is manufactured in order to reduce the number of mandrel. कौन सी मेंड्रल मेंड्रल की संख्या कम रखने के उद्देश्य से बनाई जाती है? यह रहता है स्टेप्ड मेंड्रिल, सीढ़ी नुमा मेंड्रिल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of chuck that hardened steel sleeve having slight cut partially. उस चक का नाम क्या है जिसमें कठोरीकृत स्टील की आंशिक झिर्री युक्त स्लीव लगी होती है? वो रहता है कॉलेट चक। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, कॉलेट चक। चालीस नंबर क्वेश्चन है, which is used to support hollow end job. किसका प्रयोग खोखले सिरे वाले कार्यों को पकड़ने के लिए किया जाता है? तो वह रहता है pipe centre. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, pipe centre. Forty one number question है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट्स. यानी कि जो मूलभूत इकाई है वह क्या है? तो मूलभूत इकाई जो रहती है वह लेंथ, मास और टाइम होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, what Denotes letter capital M in M K S system. तो एम के एस सिस्टम में जो कैपिटल एम होता है यह मीटर को बताता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हो जाएगा। के बताता है किलोग्राम को, एस बताता है सेकेंड को। What is the product of zero point zero zero three into zero point five, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे जीरो दशमलव पाँच का जो गुणनफल होगा, देखिए तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, चार अंक पे दशमलव लगेगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, कन्वर्ट जीरो दशमलव चार पाँच छः डेसिमल फ्रैक्शन इंटू परसेंटेज। जीरो दशमलव चार पाँच छः दशमलव भिन्न को दशमलव में बदलिए, दस को प्रतिशत में बदलना है, सॉरी प्रतिशत में इसको जब बदलना है तो यहाँ पर सौ से गुणा कर देंगे, तो सौ से गुणा करेंगे तो हमारे ये कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number A. Forty five number question है, which metal contains iron as a major content. निम्न में से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है? तो देखिए नाम से स्पष्ट है कि फेरस मेटल में आपका लोहा पाया जाएगा। अब देखिए छियालीस नंबर का क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resist to elastic deformation in a cutting tool. यानी कि धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करती है? ये करता है आपका हार्डनेस, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, हार्डनेस। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which light steel is using for make precise instrument. किस मिश्र इस्पात का प्रयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? तो इनवार स्टील जो होता है इसका प्रयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है डेंसिटी, यानी कि घनत्व तो कहा जाता है। अब देखिए फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is called if a body passes only magnitude or size alone. जिस धातु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहा जाता है? तो जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे कहा जाता है scalar quantity. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, स्केलर क्वांटिटी। पचास नंबर क्वेश्चन है, what is the value for specific heat of water. पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या है? तो देखिए पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान है होता है वन। अगला है fifty one number question, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. Fahrenheit scale में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो ये होता है दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट। अब देखिए यहाँ पर फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि calculate the amount of heat required to raise the temperature of fifty five point five gram and of sand from twenty degree Celsius to thirty five degree Celsius. Specific heat of sand is equal to zero point one. यानी कि कह रहा है यहाँ पर कि बीस डिग्री सेल्सियस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक पचासी दशमलव पाँच ग्राम रेत को जीरो दशमलव एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या होगी? तो यहाँ पर देखिए इसका जो आएगा आंसर वह एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो पाँच जूल आ जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, what which is the unit of current, यानी कि धारा की इकाई क्या है? तो धारा की इकाई एम्पियर होती है, आपको भी पता है। Which is very good conductor, सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो देखिए सबसे अच्छा चालक आपका कॉपर होता है। पचपन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron is two two zero volt and five hundred watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग दो सौ बीस वोल्ट और पाँच सौ वाट है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा? तो इसका प्रतिरोध हो जाएगा आपका छियानवे दशमलव आठ ओम।
देखिए छप्पन नंबर का क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल छः सौ पच्चीस एम एम स्क्वायर है? तो ये आपका हो जाएगा पच्चीस M M, option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, what is the perimeter of square triangle having side of forty M M, twenty M M and twenty eight M M. उस त्रिभुज त्रिकोण का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजाओं की माप चालीस, बीस और अट्ठाईस एम एम है? तो देखिए जो त्रिभुज का परिमाप होता है वह तीनों भुजाओं का योग होता है। तो तीनों भुजा जो चालीस, अट्ठाईस और बीस हैं, इनका जब हम लोग योग करेंगे तो हमारा अट्ठासी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए यहाँ पर फिफ्टी एट नंबर का क्वेश्चन दिया गया है, what is the name of fixed और supporting point of a lever. Lever के फिक्स एवं सपोर्टिंग पॉइंट का नाम क्या है? तो ये आपका है फलक्रम। फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which is example of first order lever. First order lever का उदाहरण कौन सा है? तो जो आपका ए पेयर ऑफ साइज सीजर्स, यानी कि सीजर्स का एक पेयर जो होता है यह फर्स्ट ऑर्डर लीवर का है। अब देखिए साठ number question, what is the value of theta if theta equal to under root three by two. तो आपको भी पता होगा कि जो साइन कितने अंश का मान under root three three by two होता है, तो साइन सिक्सटी अंश का मान होता है under root three by two, option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन है कि after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद जो अगला कदम होता है वह कौन सा होता है? तो ये होता है आपका अपीयर एट इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है, which one is not a vowel, कौन सा स्वर नहीं है? तो ए ई आई और ओ यू, तो ए ई आई ओ यू जो होते हैं ये आपके स्वर होते हैं, जबकि एफ है ये आपका वावेल नहीं है। अब देखिए सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, word that is pronounced the same as another word but different in meaning is called. यानी कह रहा है कि वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है होमोफोन्स। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई एक अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है साइबर क्राइम, यानी कि अपराध कहा जाता है। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, for short distance which network type should be used. छोटी दूरी के लिए किस प्रकार के नेटवर्क का यूज किया जाता है? तो छोटी दूरी के लिए लोकल एरिया नेटवर्क यानी कि लान का प्रयोग किया जाता है। छाछठ नंबर क्वेश्चन है, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन अभिविन्यास में टेक्स्ट पाठ लंबाई बार प्रिंट मुद्रित होता है? ये होता है पोर्ट्रेट मोड में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, the expansion of W A N is, W A N का विस्तार क्या है? तो ये आपका wide area network, option number C correct हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कमिटमेंट। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, कमिटमेंट। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, गोल्स आर कैटेगराइज्ड एट, यानी कि लक्ष्यों को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो लक्ष्यों को वर्गीकृत किया गया है short term and long term के रूप में, यानी कि अल्पकालिक और दीर्घकालिक के रूप में लक्ष्यों को विभाजित किया गया है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication, किसको कमजोर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो रहता है मैसेज इज एम्बिजियस, संदेश अस्पष्ट का होना कमजोर संदेश माना जाता है, कम्युनिकेशन माना जाता है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salaries, rental, electricity ETC comes under. कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराया, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आता है? तो ये आपका आता है कार्यशील पूंजी यानी कि वर्किंग कैपिटल, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, what approach is use to gain access to foreign market and quickly promote an organisation interest. विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित को जल्दी बढ़ावा देने के लिए किस दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है? इसके लिए किया जाता है joint venture. Option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the expansion of ATM is, ATM का फुल फॉर्म क्या है? तो एटीएम का जो फुल फॉर्म होता है वह होता है automated teller machine. Option number भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, which one of this document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए निम्न में से कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं है? तो देखिए इनकम टैक्स यानी कि इनकम सर्टिफिकेट नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, at what decibel sound becomes hazard noise pollution. किस डेसिबल पर ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण बन जाती है? तो वह 80 डेसिबल से ऊपर पर क्या होता है कि वह ध्वनि खतरनाक हो जाती है और वह ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत आती है। Vibration and radiation comes under, कंपन और वर्गीकरण, सॉरी कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? देखिए कंपन और विकिरण जो होते हैं ये आपके फिजिकल हैजर्ड शारीरिक जोखिम के अंतर्गत आते हैं। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, under factory act the workers weekly hours should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारियों को किससे कितने घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए? तो वह फोर्टी एट आवर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is an air pollution. निम्न में से कौन से एक वायु प्रदूषक है? तो जो हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड होता है वही हमारा प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, total number of popular quantity tools quality tools are, लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी है? तो सात है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, which formula is correct to quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो Q equal to capital P by Q होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.